नमस्कार दोस्तों, Infinite shiva channel में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सबकी साधना बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज मैं आपको सप्तशती से जुड़ी एक महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, तो कृपया आप वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको सही जानकारी प्राप्त हो सके। तो अब बात की जाए सप्तशती साधना की, तो सप्तशती साधना के बारे में मैंने अपने पिछले कई वीडियो में बता चुका हूँ कि ये जो नॉर्मल सप्तशती है वो नहीं है, जो बाज़ार में उपलब्ध हो जाती है वो साधना नहीं है, बल्कि ये एक विशेष सप्तशती साधना है जो हमारे द्वारा विभिन्न साधकों को एकदम निःशुल्क उपलब्ध कराई जा रही है। तो यदि आपने हमारे पिछले वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो पहले जाकर उन वीडियो को देख लीजिए ताकि आपको समझ में अच्छे से आ जाए कि मैं किस सप्तशती के बारे में बातें कर रहा हूँ। तो अब मैं आपको बता दूँ कि जो सप्तशती साधना का प्रथम चरित्र है जो कि महाकाली का है, वो इतना अधिक ज़रूरी और इतना महत्वपूर्ण क्यों समझा जाता है? क्योंकि सीधी सी बात है, महाकाली का संबंध हमारे मूलाधार तत्व से होता है और जो महाकाली का ये प्रथम चरित्र है इसमें मूलाधार चक्र को जागृत करने के ही सारे बीज मंत्र लिखे हुए हैं। तो यदि हम इसके प्रथम चरित्र को बहुत अच्छे से करते हैं, बहुत ही सटीक पूर्वक, बहुत ही नियमों के साथ करते हैं, तो ये सारे बीज मंत्र हमारे मूलाधार चक्र को जागृत करने का काम करने लग जाते हैं, अर्थात हमारा मूलाधार चक्र एक्टिव होने लग जाता है। तो जैसा कि हम इस बात को जानते ही हैं कि हमारे मूलाधार चक्र में हमारे पिछले जन्मों के कई सारे बुरे कर्म एकत्रित होते हैं, बहुत ही नीच का कर्म जो होते हैं हमारे पिछले जन्मों के, वो सारे यहाँ पर एकत्रित होते हैं। तो जब हम इस बीज मंत्रात्मक सप्तशती का पाठ करते हैं तो इसके प्रथम चरित्र का पाठ करने की वजह से इसके अंदर जितने भी बीज मंत्र होते हैं उनकी सहायता से हमारे मूलाधार में उपस्थित जितने सारे बुरे कर्म हैं वो सब जलकर नष्ट होना शुरू हो जाते हैं। मतलब वो सारे बुरे कर्म जिनकी वजह से हमें आगे अपनी लाइफ में तकलीफ मिलने वाली थी या सज़ा मिलने वाली थी, या फिर हम कह सकते हैं जो हमें आगे जाकर मुसीबत देने वाले थे, वो सारे बुरे कर्म जलकर भस्म होना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि इंसान के शरीर में जो सात चक्र होते हैं, सातों चक्रों में से जो सबसे पहला चक्र होता है वो मूलाधार चक्र ही होता है और इसी कारण मूलाधार चक्र को जागृत होना बहुत ज़रूरी होता है। और ये जो प्रथम चरित्र है इसके माध्यम से सबसे पहले मूलाधार चक्र पर ही असर दिखाई देता है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि जो माँ काली होती है इनका हृदय बहुत विशाल होता है, वो अपने भक्तों से बहुत प्रेम करती हैं और अपने भक्तों के लिए सदैव कुछ भी करने को तैयार रहती हैं। देरी होती है तो केवल सिर्फ एक साधक के बुलाने की। जब एक साधक सच्चे दिल से माँ भगवती को याद करता है तो माँ काली उसके लिए सदैव दौड़ी चली आती हैं। और मेरी ये बात हर वो साधक समझ सकता है जिनके जीवन में माँ काली का आगमन हो चुका है, क्योंकि ये बात एकदम सत्य है कि जो जितनी भी देवियां हैं उन सभी स्वरूपों में से माँ काली ही ऐसी है जिन्होंने यदि आपका हाथ एक बार थाम ली तो वो आपका हाथ कभी नहीं छोड़ती। फिर वो आपके जीवन के हर मोड़ पर, हर रास्ते पर, आपके जीवन की हर मुसीबतों, कठिनाइयों के समय आपके साथ सदैव खड़ी रहेगी। तो ये जो सप्तशती साधना का प्रथम चरित्र है, जिसको हम महाकाली का चरित्र भी कहते हैं, ये एक ऐसा रास्ता है जिसके ज़रिए आप महाकाली को अपने जीवन में जागृत कर सकते हैं या महाकाली के तत्व को अपने जीवन में जागृत कर सकते हैं। ये साक्षात महाकाली का ही एक स्वरूप समझा जाता है। ये जो प्रथम चरित्र है इसको आप साक्षात माँ काली का ही स्वरूप समझें। तो जितने भी साधक अपने जीवन में महाकाली के स्वरूप को प्राप्त करना चाहते हैं या महाकाली को प्राप्त करना चाहते हैं, उन्हें इस सप्तशती साधना के प्रथम चरित्र का पाठ अवश्य करना चाहिए। साथ ही वे साधक जो अपने मूलाधार चक्र को एक्टिव करना चाहते हैं और उसके पश्चात अपने सातों चक्रों की ओर अपनी आध्यात्मिक यात्रा को शुरू करना चाहते हैं, उन्हें भी इस सप्तशती साधना के प्रथम चरित्र का पाठ अवश्य करना चाहिए, क्योंकि यही वो पाठ है जो एक साधक की कुण्डलिनी शक्ति को ऊपर की तरफ उठाकर उसकी आध्यात्मिक चेतना को ऊपर उठाता है। और साथ ही जब हमारी कुण्डलिनी शक्ति ऊपर उठती है और जब हमारा मूलाधार चक्र एक्टिव होता है तो हमको कई सारे एहसास होने लग जाते हैं। और ये एहसास कौन-कौन से हैं, इस पर मैंने एक स्पष्ट वीडियो बनाया हुआ है, तो आप जाकर उस वीडियो को पहले देख लीजिएगा कि हमको जब मूलाधार चक्र जागृत होता है तो हमें कौन-कौन से एहसास होने लग जाते हैं। और इसी कारण बहुत सारे ऐसे साधक होते हैं जो उन एहसासों के होने के बाद वो इस साधना को करना बंद कर देते हैं, जो कि बहुत गलत है, क्योंकि उन एहसासों से या तो वो साधक बहुत ज़्यादा भयभीत हो जाते हैं, डर जाते हैं, या फिर वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, जिस वजह से वो इन साधनाओं को बीच में ही रोक देते हैं, जो कि ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। याद रखिएगा, ये सब जो एहसास होते हैं ये आपको कुछ समय के लिए होते हैं और उसके पश्चात वो एहसास होना बंद हो जाते हैं और उसके पश्चात केवल एक आध्यात्मिक शांति ही हमारे अंदर बचती है। तो कभी भी इन एहसासों के कारण कभी भी इस साधना को बीच में बंद मत कीजिएगा, क्योंकि अंततः याद रखिएगा कि महाकाली आपकी माँ है, वो आपको एकदम अपने बच्चे के समान प्रेम करती है। तो कभी भी आपको कोई भी एहसास हो रहा हो, समझ जाइएगा कि महाकाली आपके साथ ज़रूर है, तो आपको कभी भी कुछ नहीं होगा। इन परेशानियों से ना तो आपको डरना चाहिए और ना ही परेशान होना चाहिए। तो यदि आप भी इस बीज मंत्रात्मक युक्त सप्तशती साधना को प्राप्त करना चाहते हैं और इसकी साधना करना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना सिटी नेम और अपना सारा एड्रेस हमें सेंड कर दीजिएगा। हम जल्द से जल्द इस सप्तशती साधना की बुक को आपके घर तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करेंगे। साथ ही साथ हमारे telegram channel से जुड़कर भी आप इस बीज मंत्रात्मक सप्तशती साधना की पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं, जो कि एकदम निःशुल्क, बिना किसी शुल्क के एकदम फ्री आपको वहां प्राप्त हो जाएगी। तो आप हमारे telegram channel से जुड़कर, जिसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो वहां से जाकर आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं और विभिन्न सारी साधनाओं को एकदम फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमः शिवाय।